बेस्ट पेनी स्टॉक का सिलेक्शन किस तरीके से किया जाता है डिटेल में डिस्कस करेंगे आज के इस वीडियो में। इस वीडियो को अभी से ही लाइक कर दीजिए क्योंकि आपको इस वीडियो में बहुत सारी नई नई चीजें सीखने को मिलने वाली है। आप में से कुछ लोगों का ये पॉइंट आ सकता है कि अनंत, आप तो हमेशा पेनी स्टॉक के अगेंस्ट में बात करते हो, तो फिर आज आप पेनी स्टॉक की बात कैसे कर रहे हो? इसीलिए कर रहा हूं क्योंकि कुछ लोगों ने यह ठान ही लिया है कि हमें तो पेनी स्टॉक ही सेलेक्ट करना है। अगर आपने ये मन में बैठा लिया है कि पेनी स्टॉक में ही आप काम करेंगे तो कितने डिफिकल्ट होने चाहिए आपके सिलेक्शन के क्राइटेरियाज, उसे हम स्टडी करने की कोशिश कर रहे हैं। ये कंप्लीट जर्नी होने वाली है जो आप मेरे साथ जियोगे आज के इस वीडियो में, तो काफी इंपॉर्टेंट वीडियो है। अगर आपको लगता है कि अभी आपके पास टाइम नहीं है तो अभी इस वीडियो को मत देखिए, क्योंकि ये आपकी लाइफ का one of the most important video होगा, क्योंकि काफी डिफिकल्ट फिल्टर्स लगा के हम देखेंगे कि किस तरीके से सिलेक्शन का प्रोसेस होता है। अब मैं इससे ज्यादा आज के इस वीडियो का इंट्रो नहीं दूंगा, सीधा चलेंगे स्क्रीन के ऊपर और चीजों को डिस्कस करेंगे। अगर आपको लग रहा है कि नहीं अनंत, आपको पेनी स्टॉक की बात नहीं करनी चाहिए थी, तो एक बार इस वीडियो को पूरा देख लीजिए। पूरा देखने के बाद आपका भी ओपिनियन बदल जाएगा, क्योंकि आपको पता चलेगा कि किस तरीके के डिफिकल्ट फिल्टर्स हम लगा रहे हैं और आपके सामने प्रेजेंट कर रहे हैं। Let's go. सबसे पहले आपको यह समझना पड़ेगा कि पेनी स्टॉक बाय डेफिनेशन मतलब क्या होता है। एक ऐसा स्टॉक जो एक पेनी यानी कि एक डॉलर से भी कम प्राइस में अवेलेबल है। इंडियन टर्म्स में मैं बात करूं तो हर एक स्टॉक जिसकी वैल्यू है पचास रुपए से कम की, उसे हम कह सकते हैं पेनी स्टॉक। तो सबसे पहले आपके सामने ये सारे के सारे स्टॉक की लिस्ट आ गई है। 4665 शेयर्स है आज के दिन मार्केट में। आपको इसमें से सेलेक्ट करना है ऐसे स्टॉक जिनकी क्लोजिंग प्राइस है पचास रुपए से कम की, तो आपको यहां पे क्लोजिंग प्राइस का फिल्टर लगाना पड़ेगा। इस क्लोजिंग प्राइस के फिल्टर में जो मैक्सिमम प्राइस होगा वो आप डालेंगे पचास, और जैसे ही आप ये डाल देंगे आपके सामने 2020 स्टॉक की लिस्ट आ जाएगी जिनकी क्लोजिंग प्राइस है पचास से कम की। ये सारे हो गए हैं ऐसे स्टॉक जो अभी आपकी इनिशियल लिस्ट का पार्ट बन चुके हैं। सेकेंड, हमें एक इंपॉर्टेंट फिल्टर लगाना पड़ेगा मार्केट कैपिटलाइजेशन का। पेनी स्टॉक में बहुत सारे इतनी छोटी कंपनी होगी जिसकी कुछ भी मार्केट कैपिटलाइजेशन नहीं होने वाली। मिनिमम टू मिनिमम आपको और हमें चाहिए कि हमारी कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन होनी चाहिए पचास करोड़ के ऊपर की, वरना उसे मैनिपुलेट करना बहुत आसान होगा। वैसे तो पचास करोड़ की कंपनी को भी मैनिपुलेट करना आसान होगा, पर फिर भी एज कंपेयर टू पांच करोड़ दस करोड़ की कंपनी, पचास करोड़ की कंपनी को मैनिपुलेट करना कंपैरेटिवली डिफिकल्ट होगा। तो हम पचास करोड़ का यहां पे फिगर लगा देते हैं जो हमारे लिए हो जाएगा बेसिक सा फिल्टर कि हमें पचास करोड़ से नीचे की कंपनी में काम करना ही नहीं है। हमारी स्टॉक की लिस्ट यहां पे स्क्वीज आउट हो चुकी है 590 स्टॉक्स। नेक्स्ट पॉइंट आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। पेनी स्टॉक का सबसे बड़ा इशू यह है कि वहां पे लिक्विडिटी नहीं होती। वहां पे अगर आपने एक बार पेनी स्टॉक बाय कर लिया, वापस से सेल कर पाएंगे कोई गारंटी नहीं है। हो सकता है कि जितने भी बायर्स है सारे के सारे गायब हो जाए और आपको बेचने के लिए लंबे समय का वेट करना पड़ जाए।
इसीलिए जो भी पेनी स्टॉक की लिस्ट को हम फिल्टर करने की कोशिश करेंगे, उनका एवरेज डेली वॉल्यूम पिछले तीन महीने के लिए ऑलमोस्ट 90 डेज के लिए आपको मिलना चाहिए दस हजार स्टॉक्स पर डे से ज्यादा का। तो चलिए चलते स्क्रीन पे और ये फिल्टर लगाने की कोशिश करते हैं। यहां पे आपको मिल जाएगा पिछले तीन महीने का एवरेज वॉल्यूम। पिछले तीन महीने के एवरेज वॉल्यूम में मिनिमम मुझे चाहिए दस हजार स्टॉक होने चाहिए पर डे का। ज्यादा हो रहे हैं मुझे दिक्कत नहीं है, पर मिनिमम टू मिनिमम मुझे दस हजार स्टॉक्स तो चाहिए चाहिए। आपकी लिस्ट हो चुकी है 521 स्टॉक की। नेक्स्ट आपको जाना है प्रमोटर की होल्डिंग पे। हमारी दो रिक्वायरमेंट है हमारे पेनी स्टॉक से। सबसे पहली रिक्वायरमेंट यह है कि प्रमोटर की मिनिमम टू मिनिमम 50% से ज्यादा होल्डिंग होनी चाहिए। अगर प्रमोटर कोई अपने स्टॉक पे भरोसा नहीं है तो वैसे स्टॉक्स को हमें अवॉइड करना पड़ेगा। सेकेंड इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया हमारे पास यह होगा कि प्रमोटर की होल्डिंग 20% से ज्यादा प्लेज नहीं होनी चाहिए। जब भी प्रमोटर को अपनी होल्डिंग को प्लेज करके कुछ पैसा लेना पड़ रहा है, उधार लेना पड़ रहा है, मतलब प्रमोटर के पास और कोई भी तरीका नहीं बचा है जिससे वो अपना लोन रेज कर पाए, मतलब प्रमोटर काफी दिक्कत में आ सकता है। तो हमें ये दो इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया लगाना है। सबसे पहले है हमारे पास प्रमोटर की होल्डिंग का फिल्टर, सेकंड हमें लगाना है कि कितना प्लेज है। इन दोनों में प्रमोटर की होल्डिंग मिनिमम टू मिनिमम हमें 50% की चाहिए ही चाहिए, 50% से कम के में हम काम नहीं करेंगे। और प्लेज की बात करें तो मैक्सिमम होनी चाहिए 20% का प्लेज। अगर इससे ज्यादा का प्लेज है तो उन स्टॉक को हमें अवॉइड करना पड़ेगा। हमारी स्टॉक की लिस्ट जो इनिशियली 2000 से ज्यादा की थी वो फिल्टर होते होते 266 स्टॉक्स पे आ चुकी है। अभी तो कुछ और फिल्टर लगाने हैं। I hope आप समझ पा रहे होंगे कि ये वीडियो मैंने क्यों बनाया। ये वीडियो मैंने उन लोगों के लिए बनाया है जो अगर पेनी स्टॉक के पीछे भी भाग रहे हैं, फिर भी मैं उनके लिए इतने सारे क्वालिटी और बेसिक लिक्विडिटी के फिल्टर्स लगा दूंगा कि उनके फंसने के चांसेस कम हो जाएंगे। Penny stock by default by nature बहुत रिस्की होता है और वहां पे फंसने के चांसेस ज्यादा होते हैं। इसीलिए मैं आपके लिए काफी डिफिकल्ट फिल्टर्स बता रहा हूं जिससे आपकी प्रोबेबिलिटी कि आप फंसेंगे वो कम होगी। क्या वो खत्म हो जाएगी? बिल्कुल नहीं होगी। Penny stock by nature penny ही होती है, इसलिए उनकी वैल्यू पेनी है। आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा। नेक्स्ट आपको इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया लगाना है। हमारी इच्छा होती है कि हमारा स्टॉक हमें बहुत पैसा कमा के दे, 15%, 20%, 25% साल के कमा के दे, पर उसी स्टॉक का रिटर्न ऑन इक्विटी मतलब जेन्युइनली उनकी बुक्स के बेसिस पे जो कंपनी कमा रही है वो 10% भी नहीं होता। तो ऐसे स्टॉक को हमें अवॉइड करना है। इसके लिए हमें इंश्योर करना है कि हमारी सेलेक्टेड कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड दोनों 10% से ऊपर का होना चाहिए। चलिए चलते स्क्रीन पर और ये फिल्टर लगाने की कोशिश करते हैं। अभी जो हमारे सामने 266 स्टॉक्स की लिस्ट है, इसमें तो रिटर्न ऑन इक्विटी नेगेटिव भी और बहुत ज्यादा नेगेटिव है। हमें मिनिमम टू मिनिमम चाहिए कि पॉजिटिव 10% का रिटर्न ऑन इक्विटी होना ही चाहिए। एट the same time हमें रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी चाहिए पॉजिटिव 10% का, वरना कुछ कंपनी मस्तियां करती है, एक्सेस डेट उठा लेती है, जिसकी वजह से उनका रिटर्न ऑन इक्विटी तो ठीक लगता है, पर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड काफी खराब हो जाता है। और ये दो फिल्टर लगाते ही आपके स्टॉक की लिस्ट फिल्टर आउट होकर आ गई है 61 स्टॉक्स के ऊपर। सोच के देखिए कितने सारे अननेसेसरी कचरा स्टॉक्स यहाँ पे बाय डिफॉल्ट अवॉइड होते जा रहे हैं। फाइनल पॉइंट की तरफ मैं जाऊं उससे पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। फिफ्टींथ ऑफ अगस्त को ध्यान रखते हुए फोर्टीन, फिफ्टींथ और सिक्सटींथ ऑफ अगस्त में आपको 30% का एडिशनल ओवर एंड अबव का डिस्काउंट मिलने वाला है अगर आप सिक्स मंथ का कोर्स लेते हैं, चाहे वो एडवांस लर्नर हो चाहे वो प्रीमियम लर्नर हो। ये कोर्स जब आप सिक्स मंथ का लेना चाहते हैं तो आपको मोबाइल ऐप पे जाके ये कोर्स को परचेस करना पड़ेगा। स्पेशल 30% का डिस्काउंट है स्पेशल ओकेजन के लिए। तो डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट पे आपको मोबाइल ऐप का लिंक मिल जाएगा, जहां पे जाके आप कंप्लीट कोर्स को एनरोल कर सकते हैं और काफी यूटिलाइज कर सकते हैं। फाइनल पॉइंट जिसे हमें कंसिडर करना है उसका नाम है इंटरेस्ट कवरेज रेशियो। ये कहता क्या है, गूगल से ही पूछ लेते हैं और समझते हैं। देखिए, इंटरेस्ट कवरेज रेशियो आपको यह बताता है कि जो आपकी फर्म है वो क्या इंटरेस्ट को प्रॉपरली कवर कर सकती है अपनी अर्निंग से या फिर नहीं। मैं नहीं चाहता कि हमारी कंपनी का इंटरेस्ट कवरेज रेशियो बहुत हाई हो, पर एटलीस्ट जीरो से ऊपर होना चाहिए ताकि कंपनी प्रॉपरली अपनी डेट को सर्विस कर पा रही हो, इसकी हमें गारंटी मिल जाए। अगर आप इसके फॉर्मूले की बात करो तो यहां पे आप इसका फॉर्मूला भी चेकआउट कर सकते हो नीचे। सिंपल सा होता है इंटरेस्ट कवरेज रेशियो का formula, earning before interest and tax divided by interest expense. मतलब कितने टाइम्स आप अपने इंटरेस्ट एक्सपेंस का कमा रहे हो पर एनम, ये पता लगता है। यहां पे मैंने आपके लिए सिर्फ लगा दिया है इंटरेस्ट कवरेज रेशियो में जीरो से लेके पॉजिटिव कितना भी हो मुझे फर्क नहीं पड़ता, पर जीरो से ऊपर होना चाहिए, नेगेटिव नहीं होना चाहिए। जैसे ये फिल्टर आप लगाते हो आपके सामने फाइनल 50 स्टॉक्स की लिस्ट आ जाती है। अगर आपको पेनी स्टॉक में काम करना भी है, वैसे तो आपको स्टॉक वाइज जाके एनालिसिस करना पड़ेगा फंडामेंटल्स और टेक्निकल्स का, पर यह बेसिक लिस्ट मैंने आपको ला के बता दी है। अब अगर आप इस बेसिक लिस्ट के आगे भी चाहते हो कि मैं आपके लिए एक किसी पेनी स्टॉक को निकाल के उसका प्रॉपर एनालिसिस करके बताऊं तो मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। बेसिक स्टॉक्स की आप कंप्लीट लिस्ट को चेकआउट कर सकते हो। ये लिस्ट मैंने आपके लिए धीरे-धीरे स्क्रॉल कर रहा हूं, जिसका आप चाहो तो धीरे-धीरे नाम का स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और ये लिस्ट आ गई है वैसी जो आपने और हमने कंप्लीट फिल्टर साथ में लगा के निकाली है। तो इस स्टॉक की लिस्ट के बाहर तो हमारा पेनी स्टॉक होना ही नहीं चाहिए। ये तो एकदम बेसिक से बेसिक फंडामेंटल फिल्टर्स है, बिल्कुल बेसिक लिक्विडिटी फिल्टर्स है जो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अगर हम इस बेसिक फिल्टर्स के बाहर काम करेंगे तो हमारा रिस्क और बढ़ जाएगा। हमेशा पेनी स्टॉक में काम करना ऑलरेडी बहुत रिस्की होता है। अगर हमारे स्टॉक का एवरेज डेली वॉल्यूम दस हजार का भी नहीं है, या फिर हमारा स्टॉक रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड में पॉजिटिव नहीं है, या फिर हमारे स्टॉक प्रॉपरली अपने इंटरेस्ट को कवरेज ही नहीं कर पा रहा, तो हमारा रिस्क कितना बढ़ जाता है। I hope आप इसे बेटर समझ पा रहे हैं। इसीलिए मैंने बहुत ही बेसिक फिल्टर्स लगाते हुए आपके सामने कंप्लीट लिस्ट निकाली है जिसको हमने लाइव डिस्कस किया है। ये तो हो गई है 50 स्टॉक की लिस्ट। अगर आप चाहते हैं कि मैं डिटेल में किसी भी स्टॉक को डिस्कस करूं तो कमेंट करिएगा, उसका डिटेल एनालिसिस आपको मिल जाएगा। Happy learning and I will see you very soon.